नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस में जो 930 पोस्ट पे वैकेंसी निकाला गया है कंप्यूटर ऑपरेटर का, इसका जो है ना पेमेंट चार सौ रुपए का एप्लीकेशन फी पे करना है। तो आप लोग जो है ना अपने घर बैठे किसी के बिना मदद से एक वीडियो देख लेंगे, पूरा live video step by step, तो आपको पेमेंट करने का प्रोसेस पता चल जाएगा। क्योंकि पेमेंट में बहुत सारे लोगों का पैसा फंस जा रहा है या पेमेंट नहीं करने आ रहा है, जिसके चलते उनका पैसा बर्बाद हो रहा है। इसलिए मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पेमेंट को कैसे करना है। तो पेमेंट के करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाएगा और अप्लीकेंट का नेम दिखाएगा और यहाँ पे आवेदन का शुल्क दिखाएगा, ये आपको देख लेना है। और एक ऑप्शन है पे नाउ और लॉग आउट, तो आपको पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने तीन ऑप्शन मिलेगा। एक है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या प्रीपेड कार्ड से आप कर सकते हैं, या इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं, या यूपीआई से कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपका ऑर्डर समरी दिखाएगा, जैसे कि ऑर्डर नंबर दिखाएगा और यहाँ पे मर्चेंट नेम दिखाएगा और अमाउंट दिखाएगा। तो देखिए आप डेबिट कार्ड में जो है ना वीजा कार्ड, मास्टर कार्ड और रुपे कार्ड, तीनों कार्ड से कर सकते हैं। अगर आप डेबिट कार्ड से करना चाहें तो यहाँ पे जो है ना आपको कार्ड नंबर 16 अक्षर का फिल करना होगा, जो कि आपके एटीएम कार्ड के होता है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना आपको एक्सपायरी ईयर फिल करना होगा, मंथ फिल करना होगा, सीवीवी फिल करना होगा और कार्ड का होल्डर नेम फिल करना होगा। फिर यहाँ पे पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। लेकिन अगर आप इंटरनेट बैंकिंग से करना चाहें तो इंटरनेट बैंकिंग में आपको एसबीआई सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पे बैंक का नाम सेलेक्ट करना होगा। तो ये सब जो है ना बहुत ज्यादा इसमें झोल है कि ये करो वो करो। इसके सबसे बेहतर जो है ना ये यूपीआई है। यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन आपको नीचे मिलेगा। यूपीआई में जो है ना आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, व्हाट्सएप पे, अमेजोन पे और भी जितने पे होते हैं ना उन पे में से किसी एक पे को यूज करके आप पे कर सकते हैं। यूपीआई के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, एक आएगा यूपीआई आईडी और एक आएगा यूपीआई क्यूआर कोड। तो सबसे पहले आपको दोनों का मतलब समझना होगा। देखिए यूपीआई आईडी पे अगर आप सेलेक्ट करेंगे ना तो अगर आप फोन पे चलाते हैं तो आपके फोन पे में जो है ना at the rate Y B L या X L I B L करके आपका फोन पे का यूपीआई आईडी होता है। गूगल पे का अलग होता है, पेटीएम के लास्ट में एट the rate Paytm लगा होता है, अमेजोन पे में at the rate A P L लगा होता है। तो वो आईडी जो आपके मतलब यूपीआई ऐप में होगा ना, जो आपका एक क्रिएट होता है यूपीआई आईडी पिन बनाते समय, वो यहाँ पे आपको फिल करना है। और फिल करने के बाद जो है ना वैलिडेट यूपीआई आईडी के ऊपर क्लिक करेंगे और अपना ऐप खोलेंगे। और ऐप खोलने के बाद अपना पे करने के लिए एक ऑप्शन आया होगा, उसके ऊपर पे के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करके अपना यूपीआई पिन दाबेंगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा। लेकिन अगर आप मान लीजिए कि अगर आप क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करने के बाद जब आप पे नाउ पे करेंगे ना, तो जैसे आप दुकान पे सामान किनने जाते हैं ना, एक क्यूआर कोड लगा होता है, उस पे आप स्कैन करके जितने रुपए का सामान लेते हैं या कोई सामान खरीदते हैं तो पे करते हैं ना, तो आपका पेमेंट हो जाता है ना। उसी तरह से आप क्यूआर कोड पे भी यहाँ कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेशन यही दूंगा कि आप जो है ना क्यूआर कोड के ऊपर ना क्लिक करें, यूपीआई आईडी के ऊपर क्लिक करें और आपको अपना यूपीआई आईडी फिल कर देना होगा। अपना यूपीआई आईडी फिल करने के बाद जो है ना आपको यहाँ पे वैलिडेट यूपीआई आईडी के ऊपर क्लिक करना होगा। आप जैसे ही यहाँ वैलिडेट यूपीआई आईडी के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर आपका यूपीआई आईडी सही होगा तो यहाँ पे जो है ना ग्रीन कलर से सही का निशान लग जाएगा और आपको पे नाउ का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे
तो देखिए मेरा पेमेंट होने के बजाय जो है ना हम बाहर निकल गए, यानी कि अब बाहर आ गए, यानी कि यूपीआई सही से वर्क कर ही नहीं रहा है और इंटरनेट बैंकिंग तो बहुत लोगों को यूज़ करने आता ही नहीं है। तो इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट करने का मतलब हुआ कि बहुत लोगों को समझ में ही नहीं आएगा। तो चलिए अब हम फिर से लॉगिन करना पड़ेगा मुझे। अब इस बार मैं लॉगिन करके और डेबिट कार्ड से पेमेंट करूंगा ताकि सब किसी को पता चल सके, क्योंकि डेबिट कार्ड घर में किसी ना किसी के पास तो होता है। अगर घर में नहीं है तो रिश्तेदार से मांगिए, आपको तो लेना पड़ेगा क्योंकि फॉर्म भरना है तो साइट सही से वर्क कर नहीं रहा है और उसमें भी यूपीआई और इंटरनेट बैंकिंग तो आप समझ ही रहे हैं कि किस तरह से काम कर रहा है। तो हम अब लॉगिन करते हैं यूजर आईडी और डेट ऑफ बर्थ कैप्चा डाल के, और फिर जो अपना है ना हम डेबिट कार्ड से पेमेंट करके आपको दिखाते हैं कि डेबिट कार्ड से किस तरह से पेमेंट करना है।
आपको जो ऑप्शन दिख रहा है जैसे कि debit card, internet banking, UPI, तो जो इंटरनेट बैंकिंग यूपीआई है ना ये अभी सही से वर्क कर नहीं रहा है, तो इसलिए मैं डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक किया हूँ। और डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट और सीवीवी और कार्ड होल्डर का नेम फिल किया हूँ। आपके पास भी अगर डेबिट कार्ड नहीं है तो आप लोग किसी अपने रिश्तेदार से या किसी अपने आप से कार्ड मांगिए और अपने मतलब फैमिली में और उसका कार्ड नंबर डाल के उसके अकाउंट में रुपये डाल के और पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आप देखिए जो कि यूपीआई वाला ऑप्शन काम नहीं कर रहा था, नेट बैंकिंग वाला ऑप्शन नहीं कर रहा था, इसलिए मैं जो है ना डेबिट कार्ड का ऑप्शन चूज किया हूँ। डेबिट कार्ड पे जो है ना ओटीपी आया होगा, इस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद यहाँ पे सबमिट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। आप ओटीपी फिल कर लेंगे तो आपको सबमिट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप सबमिट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे जो मेरा पेमेंट है ना वो सक्सेसफुली हो गया। ये कैसे पता लगता है, तो पेमेंट होने के बाद जो है ना वो डायरेक्ट आप photograph and signature and documents upload करने वाले सेक्शन में आप आ जाएंगे, तो आप समझ जाइएगा कि आपका पेमेंट हो गया। देखिए मैं मान रहा हूं कि जो साइट है ना वो बहुत धीरे धीरे काम कर रहा है और यूपीआई वाला ऑप्शन काम ही नहीं कर रहा है, इंटरनेट बैंकिंग सब किसी को चलाने आता नहीं है, तो इसलिए मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि आप लोग जो है ना अपना पेमेंट डेबिट कार्ड से कीजिए, क्योंकि डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन जो है ना वो सही से वर्क कर रहा है। तो आप लोग भी डेबिट कार्ड पे चूज करके अपना कार्ड नंबर डाल के पेमेंट कर लीजिएगा। तो I hope आज की इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि जो UP Police Computer Operator में चार सौ रुपए का पेमेंट करना है ना, इसको आप घर बैठे कैसे पेमेंट करेंगे। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP की KNOWLEDGE। जय हिंद, जय भारत।